हालो फ्रेंड्स मैं जितन सिंग गजट इन्वेशन में आपको स्वावब करता हूं आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर रहे हैं अलकाटल आइडल 4 जिसका अंबॉक्सिंग वीडियो हम आज करने जा रहे हैं और आपको दिखाएंगे कि अलकाटल इसके अंदर क्या-क के लिए इसके अंधर दिया गया है is में देखें लिखाए 13 Megapixel रहर कैमरा एट मेंगा पिक्सल प्रंत कैमरा दिया गया है 3.6 watt के दो स्पीकर दीएं अच्प्रेंगे इसके अंदर है तो चलिए हम इसको देखते हैं कि अ कि देखिए कि दोस्तों यह इसके अंदर फुल ग्लॉसी बॉड़ी इसके अंदर दिया है अलकाटल ने और यह पूरा ग्लास फिनिश के साथ आता है दोनों साइट बहुत साइट से और इसका फ्रीम जो है कंप्री ने मैटल का दिया है गोल कर बैक कर और सिल्वर कर तीन कलर में आता है और बहुत अच्छा फिनिश दिखता है इसका लुक जो प्रीमियम फोन लगता है यह देखने से और सिंगल हैंड़ेड असानी से ऑप्रेट किया जा सकता है काफी स्लिम फोन बनाया है कंपनी ने काफी अच्छी लुक दिय डीचा जो कंपनी दूंपर के लिए यज़िये शेलिटी दni नियुसर इंतर इसका झाज अधैश लिगत मता है ग्पार नहीं से दिया कंपनी मजल दिखार अब हैं इसका अधर है और यद्ग को मिकस नदर माइक दिया है और इसके अंदर नीचे की तरफ भी एक सेटिंड माइक नाइस कैंसलेशन दिया गया और यूएजबी 2.0 इसके अंदर फास्ट चार्जिंग का जो इसके अंदर फोड दिया गया है इटके ड्रौ जोक सेंयों के साथ फोन अता है यह 4OH डीव्येफ फीचर में यह दिखिए जेस्टर इंदर इसके अंदर मों दिया गया है डबल टीक सट्रीजफ प्रीच्ट इसके अंदर दिया गया है जिससे हम सक्रीन को डबल टीप करक परके ऑनवेख और ऑफ कर सकते हैं स् कि थोड़ा सा स्लो है पर देखते हैं दुबारा इसको अब ठीक काम करना है देखिए और इसके अंदर आपको stroll को लगाते हैं तो आपको ये TENSION नहीं रहता है कि इसका साउंड वह भ्राश् COB gekommen लें जिसस्से इसका ऑडियू सुनने में और बात करने में कॉल अटेंड करने में हमें कोई प्रावलम नहीं होता है और इसके अंदर यह बैक सेट पर देखिए 13 मेगा पिक्सल का रियर कैमरा दिया गया जो प्राइमरी कैमरा है डॉल टॉन डॉल एलेडी फ्लेश के साथ आता है यह जिससे कलर रियल कलर दिखाई दें यह अलकाटल का ब्रैंडिंग दिय नीचे अटल इसके अंदर इसका ब्रैंड नेम दिया घया है मोवाइल नेम और फ्रंट में यह सेंसर दिया आगया देखिए प्रॉक्समीटीक सेंसर और इसके इसका एट मेगा पिकुसल कैमरा दिया गया हि अ, आपाइट फोकॉस पीडीयाफ फीचर के साथ यह अपर्चर स्पीड इसका 2.0 दिया गया है और इसके अंदर 3D वीडियो रिकॉर्ड करने का भी ऑप्षन है, यह अप्लिकेशन इसमें कम्पनी ने प्रोइट किया है, जिसके अंदर हम 3D वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, और इसको प्ले करने के लिए देख़्िए, आए वारंटी इंफरमेशन दिया कंपनी ने और अलकाटाल ने इसके साथ यह वारंटी कार्ड है वारंटी सेटिफिकेट और यह गेटिंग स्टार्ट यह इसका अलकाट अलका जो इसके साथ वियर हैट्षट प्रवाइब किया कंपनी ने देखिए इसके साथ दोस्ते यह इसके स साथ एक सिम एजेक्टर टूल और इसके साथ कंपनी ने एक ट्वंटी टू मॉडल का जे बील का एक ब्रेंड़ एएफोन दिया है है एड़सेट दिया है जो पहुत ही उंदा क्वालिटी का है अच्छे सांड प्रोइड करता है कंपनी का कहना है और इसके साथ इसके अंदर दिखिए इसका चार्जिंग अड़ेप्टर और यह इसके अंदर इसका यूस्बी 2.0 का केबल डाटा केबल प्लस चार्जिंग केबल और यह इसका अड़ेप्टर है जो टू मिली एंपियर का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है पूरी तरह से फाइव वल्ट का फास्ट चार्जिंग फीचर के साथ आता है यह फोन इसके अंदर 2610 इसका 2610 मह का बैटरी दिया है यह जो एक दिन पूरा अच्छी तरह से नॉर्मल यूज में चल जाता है और एक घंटे में पूरी चार्जिंग ले लेता है यह फोन काफी अच्छा इसका डिस्प्लेई है देखिए कि साइट से देखने पर भी कलर डिस्टॉर्ड नहीं होते है और इसका हम आउट्डोर में भी इसका डिस्प्लेई काफी अच्छा से दिखाई देता है इसके अंदर जो एक इबस दी गई दिखिए इसमें शेटिंग्स ड Awesome अफम डदी करना करना है कि छॉ caf बनाए रखता आपके फोन की और इसके अंदर एक कमपास सेंसर दिया है देखिए जो रोटेशन करने पर है हम इसको चला सकते हैं देखिए यह ओन हो गया है यह लेकिए और इसके अंदर जो है डबल ट्रीचर ऑन अफ के साथ यह इसके अंदर बबल ट्रब कर सकते हैं और इसके नदर यह भूमकी को दिया गया जिस से कह प्लडाक यहांनं और अगर हम गैलरी में हैं तो गैलरी में इसके फोटो को पॉलाज में कनवर्ट कर सकते हैं बूमकी से और इसको डिरेक्ट वीडियो और फोटो हम डिरेक्ट ऑनलाइन अप्लोड भी कर सकते हैं इस फीचर के तरू 3.6 वार्ट का इसके अंदर डूवल स्कीकर दिये गए हैं सिंगल है ने लिए अप्रेट करने में यह फोन बहुत ही इजी है देखिए देखिए इसके अंदर इसके अंदर सोशल मीडिया की एपस बी कंपनी ने इसके अंदर दिये हैं यह वेब साउंड मैक्स आड्यो फीचर इसके अंदर दिया गए जिसके अंदर हम स्टीडियो फानिक सेटिंग असानी से अपना मैनूल भी कर सकते हैं जैसा भी हमें music चाहिए जैसी performance ही है हम इसको increase decrease कर सकते हैं यह देखिए stereophonic experience के लिए और यह इसका VR headset है जिसके तुरू हम ना सिफ वीडियो इस phone के तुरू हम play कर सकते हैं बलकि इस phone के अंदर 3D video shoot भी कर सकते हैं यह देखिए इसको थोड़ा सा click करेंगे तो इसका lock on हो जाएगा और यह lock हो गया है ठीक से इसके अंदर हम लगाएंगे 3D video play करेंगे तो इसको हम जब पहनेंगे तो हमें एक cinematic experience मिलता है पूम साउंड के साथ जिसके theatrical experience के लिए इसके साथ company ने इसके साथ जेबिल ब्रैंड का काफी अच्छा जो माना जाता है आडियो के लिए आडियो डिवाइस जेबिल ब्रैंडिंग का एक एरफोन हैट्सेट इसके साथ दिया है तो यह उसके उपर इसकी वीडियो को select करने के लिए उसको play pause करने के लिए forward करने के लिए यह इसके अंदर setting के बटन दिये गये हैं जिसके थुरू हम इसको operate कर सकते हैं वीर headset को easily तो देखा दोस्तों आपने यह देखिए यह अपने आप इसमें detect करके इसने अपने आप इसका वीर मोड में वीडियो प्ले करने के लिए स्क्रीन को दो इस्सों में कि दिवाइड कर लिया था इसमें कि वीर लांचर इसके अंदर application inbuilt दिया गया है इसके अंदर देखिए इसमें बता आया जा रहा है थोड़ा सा इसमें डेमो दिया गया है कि किस तरीके से फोन को insert करेंगे उसके आप इसको insert करने के बाद on करेंगे तो यह देखिए screen अपने आप automatically दो हिस्टों में डिवाइड हो जाती है जिससे हमें वियर हैड्सेट में यह पूरी तरह से support करती है तो कि इसके अलावा यह वियर स्टोरिस के अंदर एक application दीगी है जो वियर हैड्सेट को support करने के लिए उसको help के लिए काम करता है और इसके साथ जेंडर एक file transfer application दी गई है इसके file और डाटा को share करने के लिए smart suit के साथ आता है यह touchpal 2015 इसके अंदर application है एक दी गई है sound recording के लिए sound recorder application प्लेकेशन प्ले स्टोर शैजर्म प्ले मुजिक प्ले मूवीज एंड टीवीज काफी application इसके अंदर दी गई है और इन बिल्ड इसके अंदर देखिए facebook instagram whatsapp सब कुछ इन बिल्ड इसके अंदर company provide किया है कि देखिए शाजम इसके अंदर क्लीन करने के लिए बटन यह गूगल का ची एप्स का फोल्डर है इसमें गूगल एप्स दी गई है और यह देखिए drop-down screen इसमें यह ब्लुडूथ NFC वाइफाई वाइफाई डिरेक्ट और इन बिल्ड इसके अंदर कुछ गेम्स भी दी गई है यह देखिए जैसे asphalt गेम लॉफ्ट का इसके अंदर दिया गया है दूबल नैनो सिम इसके अंदर 16GB मेमरी दी गई है 3GB RAM के साथ और इसका मेमरी जो है सेगंड स्लोट में आप यहां तो मेमरी कार्ट यूज कर सकते हैं यह सिम स्लोट की तरह यूज कर सकते हैं अगर आप इसमें मेमरी कार्ट लगाना चाते हैं तो इसके अंदर 256GB तक का support company ने दिया है बट उसके अलावा फिर आप एक ही सिम यूज कर पाएंगे क्योंकि वह hybrid SIM slot दी गई है जिसमें आप second SIM slot में यह तो SD card लगा लीजिए यह आप इसके अंदर SIM slot यूज कर लीजिए तो काफी अच्छा phone है slim look दिया इसके अंदर 5.2 size में full HD display है और 13MP camera, 8MP camera, 16GB memory, 3GB RAM और fully glossy glass finish के साथ metal body है, metal frame जो आता है काफी अच्छा look इसको premium phone की look देता है इसको single handedly operate करने में बहुत ही easy है दोस्तों तो यह था हमारा आज का वीडियो और आगे के लिए कोई आपके मन में कोई सवाल हो इस phone से related कोई आपकी queries हो आप नीचे comment box में जाके comment कर सकते हैं और इसके बारे में कोई अगर सवाल पूछना चाहते हैं तो इसके बारे में सवाल पूछी हम आपका सवालों का जवाब देंगे और इसके लिए और कोई अगर आपको वीडियो अगर आपको चाहिए तो बताइए हम इसका दूसरा वीडियो भी इसके बाद बनाएंगे करें यूज करने के बाद इसका मूवी एक्स्पीरियंस वीडियो एक्स्पीरियो वीडियों कैसा बनाता है एकसी फिक्चर कीच कर इसके हम के आपको दिखाइंगे की कैसी पिक्चर या क्या क्या कॉलिटीग Yay और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें बताइए ताकि हम आगे के वीडियो में भी आपको इसी तरही की प्रोडक्स और गैजट्स लाकर वीडियो बनाकर दिखाते रहें थैंक्यू